नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। सो Pakistan के लिए एक काफी बड़ा झटका सामने आया है। Turkey जो कि हर बार Pakistan का साथ देता आया है Kashmir मुद्दे को लेकर, इस बार उसने अपना रंग बदल लिया है and now Turkey wants to come close back to India, क्योंकि यहां पर Turkey के ऊपर और कई सारी प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं। आप यहां पे देख सकते हैं पिछले तीन सालों में Turkey ने हमेशा Kashmir मुद्दे को लेकर Pakistan की ही सपोर्ट करी है। सितंबर 2020 में इन्होंने Pakistan का साथ देते हुए यूएनजीए की असेंबली में ये वाला स्टेटमेंट कहा था कि steps taken following the abolition of the special status of Jammu Kashmir have further complicated the problem. इस चीज को इंडिया ने डेफिनेटली अच्छे तरीके से एक्सेप्ट नहीं किया था और इंडिया के जो एम्बेसडर हैं टीएस तिरुमूर्ति, इन्होंने यहां पर कहा था we have seen remarks by president of Turkey on Indian UT of Jammu and Kashmir, they constitute gross interference in India's internal affairs, की Turkey को इंडिया के अंदरूनी मामलों में दखलंदाजी नहीं करनी चाहिए। इनफैक्ट इन्होंने ये भी कहा कि Turkey को should learn to respect the sovereignty of other nations and reflect on its own policies more deeply. Similar चीज करते हुए Turkey के प्रेसिडेंट रेसेप Erdogan ने सितंबर 2021 में सेम चीज करी, Pakistan का साथ देते हुए इन्होंने ये कहा कि we want to solve the problem of Kashmir, जो कि पिछले 74 ईयर से चलती आ रही है। नाउ यहां पर भी इंडिया ने इनको रिमाइंड करवाया कि ये हमारा अंदरूनी मामला है, ये हमारा बायलेटरल डिस्प्यूट है, Turkey को इस चीज को लेकर कुछ बोलना सही नहीं है। लेकिन now we have a new news coming in front of us, जहां पर आप देख सकते हैं there is some trouble in the paradise, tensions have risen between Pakistan and Turkey because Turkey ने Kashmir को लेकर अपना स्टैंड सॉफ्टन कर लिया है। दो तीन इवेंट्स यहां पे सामने आए हैं जो कि बता रहे हैं कि जी हां, स्टैंड डेफिनेटली यहां पे सॉफ्टन किया गया है, पर हमारे लिए ज्यादा जरूरी जानना यह है कि असल में ऐसा क्यों हुआ है। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Right, so as you can see over here, basically एक पॉलिटिकल एडवाइजर हैं और एक ऑथर हैं और एक जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट भी हैं जिनका नाम है सर्जियो रेस्टेली। ये एक इटालियन न्यूज वेबसाइट के लिए लिखते हैं जिसका नाम है इनसाइड ओवर। आप देख सकते हैं जाकर इस पर्टिकुलर वेबसाइट को। इन्होंने इस पर्टिकुलर वेबसाइट में एक बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल लिखा जहां पर यह कहा जा रहा था कि there in Pakistan's corridors of power, there seems to be dissent and displeasure over Turkey's lack of enthusiasm on Kashmir and uneasiness over Turkish President Recep Erdogan's declining fervor. Now, Restelli ने ऐसा क्यों कहा उसको समझ लेते हैं। रिसेंटली क्या हुआ था, एक टॉक शो में जो Turkey के प्रेसिडेंट हैं रेसेप Erdogan, इन्होंने कंपेयर किया उइगुर्स और रोहिंग्यास को कश्मीरियों के साथ। उइगुर्स और रोहिंग्यास कौन लोग हैं? उइगुर्स भी एक तरीके से माइनॉरिटी लोग हैं जो कि चाइना के जिंगजियांग के इलाके में रहते हैं और खास रूप से ये टर्किक, टर्किक एथनिक ग्रुप को बिलोंग करते हैं। इनके साथ कई सारे मानवाधिकारों के हनन की खबरें अक्सर सामने आती रहती हैं। ऑलमोस्ट सिमिलर तरीके से रोहिंग्या लोग जो कि अपने घर से भागे हुए लोग हैं, जिनको कि स्टेटलेस लोग कहा जाता है और ये इस्लाम को फॉलो करते हैं, इनकी भी हालत काफी खराब है। तो इन्होंने उइगुर्स और रोहिंग्यास और कश्मीरियों को सेम यहां बताते हुए कहा कि ये ऐसी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं जो कि कंप्लीटली हमारे इस्लामिक वर्ल्ड को अफेक्ट करती हैं। सो ये था पहला स्टेटमेंट। दूसरी चीज क्या हुई थी, रिसेंटली Turkey ने Pakistan के प्रेसिडेंट को होस्ट किया था एक स्टेट फंक्शन के ऊपर। वहां पर Erdogan के द्वारा किसी प्रकार का कोई मेंशन Kashmir को लेकर नहीं किया गया था। He was very very cautious, बहुत ही ज्यादा सतर्क थे कि वो Kashmir के मुद्दे को लेकर बातचीत ना करें। तीसरा चीज क्या हुआ था, सितंबर के शुरुआती दिनों की बात है, सैयद अली शाह गिलानी की मृत्यु हुई थी और उस टाइम पर आपको मालूम होना चाहिए कि ये जे एंड के असेंबली के एक एक्स सदस्य भी रह चुके हैं और साथ ही में he is also considered to be the father of insurgency in Kashmir and he is also considered to be a pro Pakistani separatist. इनको लेकर किसी प्रकार का कंडोलेंस मैसेज Turkey के द्वारा ऑफर नहीं किया गया था। तो ये क्लियरली शो करता है कि ये Turkey का जो स्टैंड है वो Kashmir को लेकर सॉफ्टन हो चुका है। इस चीज को लेकर Pakistan काफी नाखुश है, because Pakistan ये जानता है कि Turkey उनका काफी अच्छा दोस्त था, काफी लंबे टाइम से वो उनको सपोर्ट करता है Kashmir मुद्दे को लेकर, लेकिन सडनली because Turkey ने ये वाले कदम लिए जिसके चलते Pakistan काफी ज्यादा नाराज और नाखुश हो चुका है। इनफैक्ट आपको बताना चाहूंगा कि Turkey ने यह चीज केवल भारत के साथ ही नहीं करी, बल्कि Turkey अपने पड़ोस में अपने पड़ोसी देशों के साथ और जगह-जगह पे संबंध बेहतर करने में लगा हुआ है। आप यहां पे देख सकते हैं ये वाली खबर है, Turkey UAE ties move to new level, ये वाली खबर रिसेंटली सामने आई थी, 24 नवंबर की बात है। इसके साथ में Turkey is also trying to realign the ties with the Egypt and various other Gulf rivals. So Turkey काफी बड़ी कोशिश में लगा हुआ है कि उनके जो संबंध हैं वो अलग-अलग देशों के साथ बेहतर हो जाएं। बड़ा सवाल यह आता है कि Turkey असल में ऐसा क्यों कर रहा है, why is Erdogan doing so. Erdogan की जो डोमेस्टिक लेवल पर पॉलिटिकल सपोर्ट है वो तो नीचे आ ही रही है, लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत जो आज Turkey के सामने है, आपने सुना होगा Turkey की जो करेंसी है वो बहुत तेजी से गिर रही है। इस टाइम पर Erdogan can not look to make new enemies और इसीलिए वो अपने सभी आसपास के देशों के साथ संबंधों को बेहतर करने की कोशिश में लगा हुआ है। तो Pakistan जो मर्जी बोलता रहे, Kashmir का मुद्दा आज Turkey के लिए उतना रेलेवेंट नहीं रहा है एंड इंडिया उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्टनर बन चुका है because Turkey की जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है वो ज्यादा बड़ी हो चुकी हैं। इनफैक्ट Turkey की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी कि हाल ही में Turkey को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में ऐड कर दिया गया था, जिसमें आपको बताना चाहूंगा Pakistan को भी ऐड किया गया था और ये Turkey के लिए काफी बड़ा झटका था because ऐसा Turkey के साथ पहले नहीं हुआ था। Turkey was added to the FATF for failing to check the terror financing और क्योंकि Turkey कहीं ना कहीं ये मानता है कि अगर वो Pakistan का इस पर्टिकुलर Kashmir मुद्दे को लेकर साथ देगा तो उनका एफएटीएफ के लिस्ट से निकलना और मुश्किल हो सकता है। Not just the FATF list, अगर वो एफएटीएफ लिस्ट में रहते हैं तो उनकी जो करेंसी है वो यूएस डॉलर के सामने और भी खराब हो सकती है और आगे जाके Turkey में इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट के जो एवेन्यूज हैं वो भी और कम हो सकते हैं। आप यहां पे देख सकते हैं ये खबर सामने आई थी आज से दो महीने पहले की बात है, अक्टूबर एंड की, जब जो आपका Turkey का देश है उसको एफएटीएफ की वॉच लिस्ट के अंदर डाल दिया गया था। नाउ जैसा भी है, Pakistan के लिए तो ऑब्वियसली काफी खराब चीज है ये। इंडिया के लिए डेफिनेटली हम मानते हैं कि ये अच्छी खबर सामने आई है, because we definitely do not want कि कोई और कंट्री हमारे अंदरूनी मामलों में आके या फिर हमारे बायलैटरल डिस्प्यूट्स में आके दखलंदाजी करे। आप इस पर्टिकुलर स्टेप को लेकर क्या सोचते हैं, प्लीज अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली दीजिएगा। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग अपनी UPSC की तैयारी को Unacademy से करना चाहते हैं तो ये वाले प्राइस में आपको ये वाला पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। इसमें भी आपको डिस्काउंट्स मिलेंगे अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। इसमें आपको ANIUPSC कोड इस्तेमाल करने में ये सारे के सारे फायदे भी मिलने वाले हैं। मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन एंड बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये लेटेस्ट प्राइसेस हैं जो कि आपको अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, तो जल्दी कीजिए और इस सब्सक्रिप्शन को परचेज कर लीजिए। साथ ही में ये लेटेस्ट बैचेस हैं जो कि आपके लिए अवेलेबल करवाए जाएंगे। ट्वेंटी दिसंबर को शुरू होने वाले हैं। बाईस और तेईस के विद्यार्थियों के लिए अलग रूप से बैचेस को शुरू करवाया जाएगा। इसके साथ में इस रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है कॉम्बैट में, जिसमें you have to use the referral code ANIUPSC so that आपको स्कॉलरशिप मिल सके। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.